Patanjali foods आ, हमारा आ, पहले भी पसंदीदा स्टॉक रहा है, हमने रिकमेंड भी किया है इन्वेस्टमेंट के लिहाज से। पिछले कुछ समय से ठंडा पड़ा हुआ था। वीकेंड पर एक अच्छी खबर आई है, इसके लिए पहले लेवल से दूं, 1560 के स्टॉप लॉस से खरीदने की राय है, 1660 और साथ ही 1700 रुपये के आ, बड़े टारगेट है। और इन्वेस्टर्स अगर अपने टारगेट रखना चाहें तो 1850 के लक्ष्य के साथ इसमें बने रह सकते हैं। जो patanjali ayurved जो कंपनी है वो पतंजलि फूड की होल्डिंग कंपनी है, पेरेंट कंपनी है, होल्डिंग कंपनी नहीं बोलूँगा, पेरेंट कंपनी है। इन्होंने ये कहा कि इनके पास जो नॉन फूड बिजनेस है उसको patanjali foods में ही ट्रांसफ़र कर दिया जाए, तो patanjali foods न सिर्फ फूड रहेगी बल्कि नॉन फूड बिजनेस भी इसमें आ जाएगा।
okay.
अब इस पर वैल्यूएशन से विचार किया जाएगा, कमेटी बनेगी, वो सब होगा, लेकिन आइडिया जो है पतंजलि फूड को बड़ा बनाने का, जिसमें फूड और नॉन फूड बिजनेस दोनों आ जाए, तो पतंजलि ब्रांड का जो फ़ायदा है तो कंपनी की साइज मिलेगी। पुराना ट्रैक रिकॉर्ड जो है उसको देखते हुए जब भी पहले आ, ये बिजनेस ट्रांसफ़र किए गए वो पतंजलि फूड के शेयर होल्डर्स के बहुत फेवरेबल रहे, ऑलमोस्ट फ्री टाइप वैल्यूएशन पे ट्रांसफर किए। तो उम्मीद करते हैं कि अगर वही ट्रेंड अगर इस बार भी रहता है तो पतंजलि फूड के शेयर होल्डर्स को वैल्यूएशन का भी फ़ायदा मिलेगा और बिजनेस का भी फ़ायदा मिलेगा। मुझे लगता है कि स्टॉक को लेकर जो थोड़े दिनों में चिंताएं वो सुप्रीम कोर्ट के मामले चल रहे थे तो उससे भी लोग थोड़े सहमे हुए थे कि आगे क्या होगा, अब वो भी निपट चुके हैं, अब ये भी आ गया। तो मुझे लगता है अब स्टॉक वापस से अपनी पुरानी ग्लोरी, और इस बीच में आपने देखा भी जी क्यू जी जैसे बड़े।